Hello friends, myself Dr Sushila Saini, gynaecologist and obstetrician, director JaipurDoorbeenHospital, एक बार फिर से आपके सामने हाजिर हैं इस नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। फ्रेंड्स, आज हम बात करने जा रहे हैं एक क्वेश्चन हमसे कल किसी पेशेंट ने पूछा कि एक ओवरी निकालने के बाद क्या प्रेगनेंसी हो सकती है। हमें लगा कि this is a good question, तो दिस इसका आंसर हमें आप सबसे शेयर करना चाहिए। तो बेसिकली कभी-कभी किसी कारणवश किसी पेशेंट की एक ओवरी निकाल दी जाती है, जिसका कारण कोई एंडोमेट्रियोसिस हो सकता है, कोई ओवरी का ट्यूमर हो सकता है, या कई बार जन्मजात तरीके से ओवरी एब्सेंट होती है, तो उस लेडी के पास सिर्फ एक ही ओवरी होती है। अब सवाल ये उठता है कि क्या एक ओवरी से प्रेगनेंसी हो सकती है? तो जवाब है हाँ, एक ओवरी से भी प्रेगनेंसी हो सकती है। जनरली जब भी हमारा मेंस्ट्रुअल साइकिल चलता है तो उसका जो एक एक रेगुलेशन है कि अंडा बनता है और अंडा छोटा होता है, फिर धीरे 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 बड़ा होता है, फिर उसके बाद में वो 18 से 20 एम एम की साइज़ का होता है, फूटता है, और वो अंडा जब फूटता है तो फेलोपियन ट्यूब उसे पकड़ के, अ, अंदर लेती है ट्यूब के अंदर, और वहाँ पे बच्चा बनता है और बच्चेदानी के अंदर पहुँचता है। ये एक नॉर्मल सिस्टम है जैसे बच्चा लगने का, और हर महीने एक ही ओवरी में सिर्फ एक ही अंडा बनता है, यानी कि हर बार दोनों ओवरी के अंदर अंडा नहीं बनता है। इसलिए अगर आपके पास एक ओवरी भी है तो उसके हर महीने उसमें एक अंडा बनेगा। अगर आपके पास दो ओवरी हैं तो एक हर महीने दोनों ओवरी में अंडा नहीं बनता, बल्कि एक बार अगर राइट ओवरी में अंडा बना है तो अगली बार लेफ्ट ओवरी में बनेगा और फिर उसके नेक्स्ट राइट ओवरी में, इसलिए इस प्रकार से ऑल्टरनेट अंडा बनता है। तो यानी कि अगर आप समझ पाएंगे इस बात को तो एफिशिएंटली या वर्किंगली या फंक्शनली एक ही ओवरी में अंडा बनता है एक महीने के अंदर। इसलिए प्रेगनेंसी होने के लिए सिर्फ एक ही अंडे की ज़रूरत होती है, इसलिए आराम से प्रेगनेंसी हो सकती है। हाँ, कई बार ऐसा ज़रूर हो सकता है कि एक ही ओवरी होने के कारण अंडा बनने की फ्रिक्वेंसी जैसे दो महीने में एक बार बने या हर महीने ना बन के थोड़ा लेट बने, एक पॉसिबिलिटी है, बट ऐसा होता नहीं है। तो आपकी प्रेगनेंसी आराम से छः महीने में, साल भर में अगर आप ट्राई करते हैं लगातार तो डेफिनेटली आपको प्रेगनेंसी हो सकती है। और प्रेगनेंसी होने के लिए बहुत सारे फैक्टर्स की रिक्वायरमेंट होती है, जो हमारे अलग वीडियो में बताया हुआ है कि आखिर प्रेगनेंसी होने के लिए क्या-क्या सही होना ज़रूरी है, यानी कि आपकी बच्चेदानी सही होना ज़रूरी है, उसके ट्यूब्स ओपन होनी चाहिए, स्पर्म्स का काउंट ठीक होना चाहिए, महीने, अ, अंडे, अंडे दाने के अंदर अंडा बनना चाहिए और अंडा बन के फूटना चाहिए। तो ये कॉमन रिक्वायरमेंट है जो बच्चा लगने के लिए ज़रूरत है। अगर ये सारी रिक्वायरमेंट्स आपकी फुलफिल होती हैं तो डेफिनेटली आपको एक नॉर्मल प्रेगनेंसी हो सकती है। और अगर किसी कारणवश अगर आपकी ट्यूब्स ब्लॉक हैं या स्पर्म्स का काउंट कम है या और कोई समस्या है तो आप डेफिनेटली आईवीएफ के लिए भी जा सकते हैं। बट एक ओवरी होने का मतलब ये नहीं है कि आप नॉर्मली कंसीव नहीं कर सकते, आप डेफिनेटली कंसीव कर सकते हैं और एक अच्छे हेल्दी बच्चे को जन्म दे सकते हैं।
अगर आपके इसके अलावा भी कोई सवाल है इस क्वेश्चन से रिलेटेड, आपको लगता है कि कुछ और पूछना है, तो आप डेफिनेटली कमेंट बॉक्स में लिख के हमसे पूछ सकते हैं। मैं और मेरी टीम आपके सवालों के जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे और फिर आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। लेकिन अगर तब तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिए, आगे के वीडियोस के आपको नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक नमस्कार।